नमस्कार फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है businessvala hindi में। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं जो हमारा नारियल होता है, हरा नारियल पिकने से पहले जो हम लोग पानी के लिए परचेस करते हैं, तो उस नारियल का बिज़नेस कैसे करना है, तो वो मैं वो मैं इन डिटेल में इस वीडियो में आपको बताना चाहता हूँ। और ये बिज़नेस करके आप बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हो इस बिज़नेस में। तो अभी हम लोग थोड़ा सा बिज़नेस के बारे में बात करते हैं कि बिज़नेस कैसा करना चाहिए और इसमें प्रॉफिट कितना है, इसमें लॉस हो सकता है क्या, आप रॉ मटेरियल कहाँ से परचेस कर सकते हो, सब बातें इन डिटेल में मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो बिना स्किप करे देखिए तो आपको अच्छी तरीके से इसका प्रॉपर जो प्रॉफिट का है वो कैलकुलेशन और जो सेल्स का है वो कैलकुलेशन आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। तो पहले मैं बताता हूँ कि दो तरीके तरीके के नारियल हम लोगों को मार्केट में मिलते हैं। पहला जो नारियल होता है वो सूखा नारियल होता है, जो ड्राई नारियल हम लोग बोलते हैं, तो वो नारियल होता है, उसकी डिमांड ठंडी में ज़्यादा होती है। मतलब ठंड का जो मौसम होता है तो उसमें जो हमारा ड्राई नारियल है तो वो ज़्यादा बिकता है। और जो हमारा गीला नारियल है, हरा नारियल है, वो गर्मियों गर्मियों के दिन में ज़्यादा बिकता है। तो इस इसकी डिमांड गर्मियों गर्मियों में ज़्यादा होती है। तो हम लोग दो तरीके से ये बिज़नेस कर सकते हैं, दो तरीके से इस बिज़नेस में से पैसा कमा सकते हैं। तो वो दो तरीके कौन से हैं? पहला जो तरीका है वो रिटेल में बिज़नेस करना, और दूसरा जो तरीका है वो होलसेल में बिज़नेस करना। मतलब सीधा जो तैयार करता है नारियल तो उससे सीधा परचेस करके रिटेलर को देना। तो इसमें भी हम लोग अच्छी तरीके से पैसे कमा सकते हैं। तो इसमें रिक्वायरमेंट कौन कौन सी चीज़ की है वो मैं अभी थोड़ा सा बताता हूँ। तो पहली जो चीज़ है वो है थोड़ी सी जगह, मतलब आपको थोड़ी सी जगह जो नारियल है उसको स्टोर करने के लिए चाहिए। जो दूसरी चीज़ है वो हमारे नारियल, तो हम ये अभी हम लोग गीले नारियल के, हरे नारियल के बारे में बात कर रहे हैं। तीसरी जो चीज़ है वो है गाड़ी, मतलब एक कमर्शियल व्हीकल आपके पास होना ज़रूरी है। तो इस ये सब चीज़ें होने के बाद आप अच्छी तरीके से ये बिज़नेस कर सकते हो। तो जो रॉ मटेरियल है वो कहाँ से लाए ये मैं अभी थोड़ा सा बताता हूँ। उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, केरला या फिर कोकण, बहुत सारी जगह है, मल्टीपल चॉइसेस है हमारे पास जहाँ से हम लोग ये रॉ मटेरियल परचेस कर सकते हैं या फिर जो नारियल परचेस कर सकते हैं। बल्क में हम अगर हम लोग लेंगे तो आपको प्राइस इसमें कम पड़ेगी, तो आप इन इन जगहों से ले सकते हैं। तो अभी हम लोग थोड़ा सा प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे। तो जो नारियल है वो ग्रेड के हिसाब से बिकता है, तो इसके लिए प्राइस भी अलग हो सकते हैं या फिर सीज़न के हिसाब से भी प्राइस अलग हो सकते हैं। तो अच्छी तरीके से आपको नारियल चूज़ करके ही परचेस करने हैं। तो अभी मैं थोड़ा सा कैलकुलेशन बताता हूँ कि प्रॉफिट का कैलकुलेशन इसमें कितना है।
एक जो नारियल है वो पंद्रह से बीस रुपये इस कॉस्ट में हम लोगों को पड़ेगा। तो हम लोग बीस रुपये पकड़ते हैं। अच्छी क्वालिटी का नारियल बीस रुपये में हम लोगों को मिला परचेस करने के वक्त, तो उसको हम लोग पाँच रुपये ट्रांसपोर्ट एक नारियल के पीछे इतना हम लोग पकड़ते हैं। तो टोटल नारियल की कॉस्ट हमारे यहाँ पर आते हुए पच्चीस रुपये इतनी पड़ेगी। तो होलसेल में अगर हम लोग बेचेंगे तो तीस रुपये में ये नारियल बिक जाएगा। तो तीस रुपये मतलब हम लोगों को इसमें पाँच रुपये इतना होलसेल में हम लोगों को प्रॉफिट निकलेगा। तो जो रिटेल है तो उसका कैलकुलेशन अलग है, तो वो मैं अभी आपको बताता हूँ। तो रिटेल में हम लोगों को कॉस्ट पड़ेगी पच्चीस रुपये, जो मैंने पहले बताया बीस प्लस पाँच ट्रांसपोर्ट का। और जो हम लोग बेचेंगे वो रिटेल में बेचेंगे पैंतीस से चालीस रुपये। तो मैं कम ही पकड़ता हूँ, पैंतीस रुपये अगर मैंने पकड़ा तो इसमें दस रुपये इतना हम लोगों को प्रॉफिट आसानी से मिल जाएगा। और जो हम लोग अगर चालीस रुपये पकड़ेंगे तो उससे भी ज़्यादा कीमत में बिक सकता है नारियल। तो मैं दस ही रुपये पकड़ता हूँ। तो दिन का हम लोग होलसेल का एवरेज निकालते हैं कि हम लोग कितना इसमें महीने का कमा सकते हैं। तो होलसेल में अगर हम लोग 500 नारियल आसानी से बिक जाएंगे गर्मियों के मौसम में, 500 नारियल हम लोगों ने बेचे तो टोटल ढाई हज़ार रुपये इतना हम लोग एक दिन का कमा सकते हैं। और एक महीने में पचहत्तर हज़ार रुपये इतना हम लोगों को प्रॉफिट इसमें से निकल सकता है होलसेल में। और रिटेल में हम मैंने पाँच सौ ही पकड़ा है, पर थोड़ा सा कम बिकता है, पर फिर भी अगर मैंने पैंतीस रुपये इतनी कम प्राइस रखी है तो ये क्वांटिटी मतलब मैच हो जाएगा। तो पाँच सौ रुपये हम लोग अगर पकड़ेंगे, पाँच सौ नारियल हम लोग पकड़ेंगे तो पाँच हज़ार रुपये इतना हम लोगों को एक दिन का नफ़ा हो जाएगा। और एक महीने में वही आंकड़ा एक लाख पचास हज़ार इतना आप लोग डेढ़ लाख तक कमा सकते हो इस business में, रिटेल में अगर आप करेंगे तो। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और businessvala hindi चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।